हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। एप्पल का इवेंट हो गया खत्म, तो आइए हमारा वीडियो देखिए जहां पे आपको बताऊंगा सारे प्रोडक्ट्स जो जो लॉन्च हुए, चाहे वो होम पॉड हो या चाहे नए आईफोन्स हो, और में क्या कुछ नया है, क्या कुछ खास है, इंडिया में उसका प्राइसिंग क्या होने वाला है, सारे स्पेसिफिकेशन, सारे डिटेल्स जो है इस वीडियो में बताऊंगा हिंदी लैंग्वेज में सिंपल तरीके से, ताकि आपको सारी बातें जो है क्लियरली समझ में आ जाए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सिर्फ आपके तीस सेकंड चाहूंगा और आपको बताना चाहूंगा LetyShops के बारे में। गाइज आपको पता ही है कि दो दिन बचे हैं फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डेज सेल में, जहां पे आपको बहुत ज़बरदस्त ऑफर्स देखने मिलने वाले हैं, जिसमें से एक ऑफर आपको मैंने बता चुका हूँ आईफोन एसई, जो कि फ्लिपकार्ट पे तीस हज़ार के आसपास आपको देखने मिलेगा। तो अगर आप इस ऑफर को और ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी बनाना चाहते हैं और ज़्यादा पैसे सेव करना चाहते हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप चाहिए और चेकआउट कीजिए LetyShops को, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर आप फ्लिपकार्ट पे शॉपिंग करेंगे LetyShops के जरिए से आपको Extra Cashback देखने मिलेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से जाकर LetyShops एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए अपने ईमेल आईडी और पासवर्ड के साथ। यहाँ पे आपको अपना फेवरेट स्टोर सेलेक्ट करना है, जैसे हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे फ्लिपकार्ट, गो टू स्टोर पे क्लिक करना है। अभी आप फ्लिपकार्ट पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आपको शॉप रेगुलर तरीके से करना है और आपका जो भी कैशबैक जनरेट होगा वो आपके LetyShops अकाउंट में माय अकाउंट सेक्शन में रिफ्लेक्ट हो जाएगा, जिसको आप यूपीआई और पेटीएम के जरिए से अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों एप्पल इवेंट की शुरुआत करते हैं। इसके पहले प्रोडक्ट के साथ जो यहाँ पे लॉन्च हुआ है वो है नया स्मार्ट स्पीकर एप्पल की तरफ से, जो है HomePod mini. HomePod mini एक अफोर्डेबल नया स्मार्ट स्पीकर है जो एप्पल ने निकाला है, छोटे फॉर्म फैक्टर में, छोटे साइज में। इसके ऊपर की तरफ अगर आप देखेंगे तो टच कंट्रोल्स दिए हुए हैं, डिज़ाइन बहुत ही प्यारा लेकिन बहुत ही ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड डिज़ाइन है। अंदर इसके जो है काफ़ी सारे एलिमेंट्स दिए हैं जो कि एक ट्रू सराउंड साउंड एक्सपीरियंस आपको देते हैं। और ये सराउंड साउंड एक्सपीरियंस जो है ये कंप्लीट 360 सराउंड साउंड एक्सपीरियंस है, क्योंकि सभी साइड से इसके जो है म्यूजिक या साउंड आपको निकलता महसूस होगा। HomePod mini एक काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर के साथ आता है जो है एस फाइव चिप, जो कि आपको एप्पल की सीरीज फाइव की वॉच में और एप्पल वॉच एसई जो अभी लॉन्च हुई है उसके अंदर देखने मिलता है। इसके अंदर आपको कॉम्प्यूटेशनल ऑडियो का फीचर मिलता है। 180 टाइम्स पर सेकंड जो है ये अलग अलग साउंड को प्रोसेस कर सकता है। अगर आप एक से ज्यादा होम पॉड्स नजदीक लाके रखेंगे, HomePod Mini लाके रखेंगे तो ये ऑटो पेयर हो जाता है, जिसपे आपको ट्रू स्टीरियो एक्सपीरियंस भी देखने मिलता है। इसके अंदर एप्पल का you one chipset भी आता है जो पोजिशनिंग के लिए इस्तेमाल होता है, जो कि सभी लेटेस्ट आईफोन्स के अंदर है, आईफोन 11 सीरीज, आईफोन 12 सीरीज के अंदर। इसकी वजह से आप अपना आईफोन कभी भी आपके होम पॉड के नजदीक लेके आएंगे तो उसको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा रियल टाइम में कि आपका आईफोन जो है उसके पास आया, उसके मुताबिक जो है उसकी फंक्शनैलिटी आप और बढ़ा पाएंगे। इसके अंदर सीरी का फुल इंटीग्रेशन है, जिसकी मदद से आप अपने घर में जितने भी एप्पल डिवाइसेस है सबको कंट्रोल कर सकते हो राइट फ्रॉम your home pod, और एक पूरा स्मार्ट होम सिस्टम भी इसके जरिए से कंट्रोल कर सकते हो। इसके अंदर सबसे खास बात है इसकी इंटरकॉम फैसिलिटी, जिसकी मदद से आप अपने फैमिली के सभी मेंबर्स के एप्पल डिवाइसेस के साथ इंटरकॉम के जरिए से बात कर सकते हो। जब कभी वो अपने घर में है तो आपको उनको बार बार कॉल करने की जरूरत नहीं, आपको बस जो है इंटरकॉम फैसिलिटी ऑन करनी है और उनसे इंटरकॉम के जरिए से रियल टाइम में बातें करनी है। HomePod Mini का यूएसए में प्राइस रखा गया है 99 डॉलर्स, टैक्सेस के बिना, टैक्सेस लग के ज्यादा हो जाएगा। और इंडिया में इसकी प्राइस रखी गई है नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज।
इंक्लूडिंग ऑल टैक्सेस। तो ये काफी अच्छा प्राइस है एक एप्पल के नए स्मार्ट स्पीकर के लिए। मैं इसको जरूर लेना चाहूंगा, आप बताइए क्या आप इसको लेना चाहेंगे या नहीं। अगली चीज जो एप्पल ने यहाँ पे इंट्रोड्यूस की अपने आईफोन्स को इंट्रोड्यूस करने से पहले वो है 5G की टेक्नोलॉजी। 5G की टेक्नोलॉजी पहली बार एप्पल के आईफोन्स में आ रही है और यहाँ पे स्टैंडर्ड अक्रॉस ऑल वेरिएंट्स आपको देखने मिलेगा एम एम वेव, जो 5G का सबसे फास्टेस्ट स्टैंडर्ड है फिलहाल सभी स्मार्टफोन्स के लिए। एप्पल ने यहाँ पे यूएसए में और वर्ल्ड ओवर काफी सारे नेटवर्क्स के साथ कोलैबोरेट किया है, जहाँ पे यूएसए में वेराइजन जो नेटवर्क है उसके साथ नेशन वाइड 5G देने का इनका प्लानिंग है। अभी यूएसए के अंदर भी काफी कम सिटीज है जहां पे 5G available है, तो इंडिया में आना जो है इसको काफी टाइम लगेगा। तो इंडिया में आप इतना 5G का इस्तेमाल तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन ये अच्छी बात है कि इन फोन में 5G दिया हुआ है। ये जो 5G की टेक्नोलॉजी इन आईफोन्स में आने वाली है दोस्तों, इसके अंदर most 5G band supported on any smartphone है। इसका मतलब है आप अपना आईफोन लेके किसी और कंट्री में जाएंगे, फॉरेन में कहीं जाएंगे, तो आपको कोई भी ऐसा बैंड नहीं मिलेगा जो कि आपके आईफोन पे अनसपोर्टेड है। अभी फिलहाल के लिए एम एम वेव की टेक्नोलॉजी जो है ये नए आईफोन सिर्फ यूएसए के अंदर ही सपोर्ट करते हैं। इसके अंदर काफी सारे उन्होंने अच्छे फीचर्स बताए जो कि पॉसिबल है फ्यूचर में, जहां पे स्टेडियम के अंदर भी मल्टीपल स्क्रीन जो है आप रियल टाइम में अपने आईफोन में देख पाएंगे और डॉक्टर्स की भी काफी मदद होगी 5G का इस्तेमाल करने में। लेकिन अभी 5G जो है दूर की बात है, इतना कोई आपको इसका फायदा नहीं होने वाला फिलहाल। इसके बाद दोस्तों आते हैं iPhone 12 mini और आईफोन 12 6.1 इंचेस नॉन प्रो। ये दोनों नए आईफोन्स है जो कि इस रेंज के सबसे सस्ते आईफोन रहेंगे। इसमें आपको पांच कलर ऑप्शंस देखने मिलने वाले हैं, जहां पे व्हाइट कलर है, ब्लैक है, ब्लू है, ग्रीन है और प्रोडक्ट रेड है। पर्पल कलर जो है पिछले साल का वो यहाँ से एप्पल ने निकाल दिया है। आईफोन 12 और iPhone 12 mini का जो डिजाइन है बहुत ही प्यारा लगता है, जहां पे आपको फ्लैट एल्यूमिनियम के साइड्स देखने मिलते हैं। फ्लैट एल्यूमिनियम के साइड्स के साथ फ्रंट एंड बैक का ग्लास डिजाइन है, जहां पे पीछे दो कैमरास और एक फ्लैश देखने मिलता है। बॉटम की तरफ एक स्पीकर और दूसरा स्पीकर ईयरपीस ग्रिल में है। ये आईफोन्स दो साइजेस में है। मिनी का साइज है 5.4 इंचेस, जहां पे मिनी जो है ये पुराने आईफोन्स जैसे आईफोन 7, 8 से भी छोटे फॉर्म फैक्टर में आता है, लेकिन उसका डिस्प्ले जो है वो बड़ा है, जहां पे उसकी स्क्रीन साइज है 5.4 इंचेस और वो पुराने आईफोन्स का स्क्रीन साइज आता था 4.7 इंचेस। यानी कि इतने छोटे फॉर्म फैक्टर में आपको एक अच्छे खासे डिस्प्ले वाला पावरफुल आईफोन देखने मिलेगा आईफोन 12 mini के फॉर्मेट में। और इसके बाद आता है आईफोन 11 का रिप्लेसमेंट जो कि है आईफोन 12 6.1 इंचेस वाला। मिनी तो छोटा है ही दोस्तों, लेकिन ये 6.1 इंचेस वाला जो नया आईफोन 12 है ये आईफोन 11 से काफी छोटा है अपने फॉर्म फैक्टर में, क्योंकि इसके जो बेजल्स है वो बहुत ज्यादा थिन है। दोनों आईफोन्स के बेजल बहुत ज्यादा थिन है, क्योंकि इन सभी आईफोन्स के अंदर टोटल लाइनअप के अंदर सुपर रेटिना XDR display देखने मिलेगा, जो कि कमाल की बात है। सुपर रेटिना XDR display एक OLED display है जिसकी मैक्सिमम ब्राइटनेस आपको 1200 निट्स की देखने मिलेगी। 60 हर्ट्ज का डिस्प्ले आता है, 120 हर्ट्ज 90 हर्ट्ज नहीं है। लेकिन यहाँ पे आपको सिरेमिक शील्ड ग्लास प्रोटेक्शन देखने मिलेगा एप्पल की तरफ से, जो कि 4 टाइम्स आपको ड्रॉप प्रोटेक्शन देता है पिछले साल के आईफोन्स के मुकाबले, और किसी भी ग्लास प्रोटेक्शन के मुकाबले जो किसी भी स्मार्टफोन पे अवेलेबल है ये ज्यादा टफ है, यानी कि गोरिल्ला ग्लास से भी ज्यादा मजबूत दिया हुआ है यहाँ पे। इन आईफोन्स के अंदर आपको मिलता है A14 bionic chipset, जो इनको फास्टेस्ट CPU वाला, फास्टेस्ट GPU वाला, 5 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी वाला, fastest neural engine, fastest gaming performance देने वाले आईफोन्स बनाता है। फास्टेस्ट गेमिंग आपको इस तरीके से मिल सकती है कि यहाँ पे जो हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का कंप्लीट परफॉर्मेंस इंटीग्रेशन है 5G के साथ, उसके जरिए से आपको बहुत जबरदस्त परफॉर्मेंस मिलेगा।
और ये लीग ऑफ लेजेंड्स नाम के गेम के जरिए से एप्पल ने डेमोन्स्ट्रेट किया है। कैमरास की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको डुअल 12 मेगापिक्सल के कैमरा देखने मिलते हैं दोनों ही फोन पे, जो कि एग्जैक्टली सेम है। अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और एक वाइड एंगल लेंस मिलता है, दोनों ही 12 मेगापिक्सल के है। एपर्चर को यहाँ पे बढ़ाया गया है, 1.6 किया गया है, जिसकी वजह से आपको बेहतर लो लाइट परफॉर्मेंस देखने मिलता है। इसके अंदर सेवन एलिमेंट लेंस का इस्तेमाल किया गया है, जो आपको बेहतर क्वालिटी की पिक्चर निकाल के देगा। इन कैमराज में आपको स्मार्ट एच डी आर थ्री का सपोर्ट देखने मिलता है, यानी कि बेहतर dynamic range, better low light performance, better video में लो लाइट परफॉर्मेंस और लो लाइट में टाइम लैप्स वीडियो भी आपको नाइट मोड में देखने मिलेगा। यहाँ पे अच्छी बात यह है दोस्तों कि नाइट मोड जो इतना पॉपुलर फीचर है आईफोन 11 सीरीज का, वो यहाँ पे सभी लेंसेज पे देखने मिलेगा। आईफोन 11 के अंदर से वाइड एंगल लेंस में यानी कि मेन लेंस में देखने मिलता था, लेकिन यहाँ पे wide angle, ultra wide angle और जो फ्रंट फेसिंग कैमरा का लेंस है उसमें भी आपको नाइट मोड फोटोग्राफी देखने मिलेगी। आईफोन के बॉक्स की बात करें तो यहाँ पे आपको कोई भी चार्जर या ईयरफोन देखने नहीं मिलेगा, सिर्फ एक USB type C to lightning cable देखने मिलेगी, यानी कि इन आईफोन्स के अंदर जो पोर्ट है वो लाइटनिंग पोर्ट दिया हुआ है। स्टोरेज वेरिएंट्स की बात करें तो 12 मिनी और 12 नॉन प्रो के अंदर आपको 64, 128 और 256 जीबी के स्टोरेज ऑप्शंस देखने मिलते हैं। 64 जीबी तो एटलीस्ट एप्पल ने यहाँ से हटा देना चाहिए था। इंडिया के प्राइसिंग की बात करें दोस्तों तो इंडिया का प्राइसिंग वही है जो मैंने आपको पिछले वीडियोस में बताया था। iPhone 12 mini का जो India Pricing है 64 जीबी के लिए वो है sixty nine thousand nine hundred rupees, one twenty eight GB के लिए seventy four thousand nine hundred rupees और टू फिफ्टी सिक्स जीबी के लिए eighty four thousand nine hundred rupees. इसकी प्री बुकिंग जो है 12 मिनी की ये सिक्स नवंबर से वर्ल्ड ओवर शुरू हो रही है। इंडिया में कब हो रही है इस वीडियो को बनाने के टाइम पे इसकी इन्फॉर्मेशन एप्पल के वेबसाइट पे नहीं थी। आईफोन 12 की प्राइसिंग की बात करें तो यहाँ पे आईफोन 12 का जो प्राइसिंग है वो है सिक्सटी फोर जीबी के लिए seventy nine thousand nine hundred rupees, one twenty eight GB के लिए eighty four thousand nine hundred rupees और टू फिफ्टी सिक्स जीबी के लिए ninety four thousand nine hundred rupees. इसकी प्री बुकिंग जो है वर्ल्ड ओवर सिक्सटीन अक्टूबर को शुरू हो रही है। इंडिया प्री बुकिंग का डेट अभी तक एप्पल की वेबसाइट पे मेंशन नहीं है। इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों आईफोन 12 प्रो सीरीज के बारे में। यहाँ पे प्रो में दो ऑप्शंस है, pro and pro max. iPhone 12 pro और Pro Max के जो साइड्स है ये स्टेनलेस स्टील के है, ग्लॉसी स्टेनलेस स्टील, लेकिन फ्लैट साइड्स, फ्रंट और रियर जो है ग्लास यहाँ पे दिया हुआ है, जो कि बहुत ही खूबसूरत डिजाइन आपको यहाँ पे देखने मिलता है। चार कलर ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने मिलेंगे प्रो सीरीज में, जहाँ पे एक है ग्रेफाइट, दूसरा है सिल्वर, तीसरा है गोल्ड और चौथा है पैसिफिक ब्लू। गोल्ड कलर जो यहाँ पे है इन सीरीज के अंदर वो है स्पेशल प्रोसेस से बना हुआ, तो गोल्ड की फिनिश और गोल्ड का ग्लॉस जो है बहुत जबरदस्त रहेगा। मेरी चॉइस इस सीरीज के अंदर तो 100% गोल्ड ही रहेगी। यहाँ पे दो वेरिएंट्स है प्रो सीरीज के अंदर, जहाँ पे एक है 6.1 इंचेस के डिस्प्ले के साथ, पहले आता था 5.8 इंचेस वाला, और अभी दूसरा जो Pro Max आता है ये 6.5 से बढ़ाकर इसको 6.7 इंचेस के डिस्प्ले में एप्पल ने कर दिया है। यहाँ पे भी आपको सुपर रेटिना एक्सडीआर डिस्प्ले देखने मिलेगा, 1200 निट्स की ब्राइटनेस, ओलेड डिस्प्ले और थिनर बेजल्स, जैसे आपको आईफोन 12 के नॉन प्रो मॉडल्स में देखने मिलते हैं, एग्जैक्टली वैसे ही यहाँ पे भी 60 हर्ट्ज का ही डिस्प्ले दिया है। यहाँ पे जो इंटरनल स्पेसिफिकेशन है दोस्तों इन फोन्स के, जो कि चिपसेट वगैरह के फॉर्म में आते हैं या 5G format में आते हैं, वो वैसे ही है जैसे आईफोन 12 मिनी और आईफोन 12 के अंदर है। तो मैं उसको वापस से रिपीट नहीं करना चाहूंगा क्योंकि यहाँ पे भी ए फोर्टीन बायोनिक चिपसेट ही एप्पल ने दिया है। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके सबसे इंपॉर्टेंट फीचर की, प्रो फीचर्स की, जो कि है इसके कैमरास।
टोटल यहाँ पे iPhone 12 Pro और Pro Max में चार कैमरा दिए हैं, पीछे तीन कैमरा है, फ्रंट फेसिंग एक कैमरा है। पीछे के तीनों कैमरास आपको 12 मेगापिक्सल के देखने मिलते हैं और इनके साथ आपको देखने मिलता है एक लाइडार स्कैनर। नए A14 chipset के साथ दोस्तों अभी चारों कैमरास पे फ्रंट और रियर फेसिंग कैमरा टोटल मिला के सभी पे आपको डीप फ्यूजन की टेक्नोलॉजी मिलती है, जो कि बेहतर क्वालिटी के फोटोज और ज्यादा डिटेल फोटोज निकालने में आपकी मदद करेगी। iPhone 12 Pro के अंदर जो टेलीफोटो जूम लेंस है वो फोर टाइम्स ऑप्टिकल जूम के साथ आता है, पहले टू टाइम्स ऑप्टिकल जूम के साथ आता था। और iPhone 12 Pro Max पे आपको देखने मिलता है टेलीफोटो लेंस में five times optical zoom. Pro और Pro Max के दोनों वाइड एंगल का जो कैमरा है उस पे लो लाइट परफॉर्मेंस को काफी एप्पल ने इंप्रूव कर दिया, जहां पे एफ वन डॉट सिक्स का एपर्चर आपको देखने मिलता है, जो कि इसको लो लाइट परफॉर्मेंस में काफी जबरदस्त बनाएगा। लेकिन यहाँ पे Pro Max जो है दोस्तों इस गेम को आगे लेके चले जाता है अपने कैमरास की मदद से, जहां पे Pro Max के जो कैमरा सेंसर है वो iPhone 12 Pro के मुकाबले 47% लार्जर है साइज में। इसी के साथ दोस्तों इसमें 1.7 माइक्रॉन का पिक्सल साइज दिया है, जो कि बड़ा पिक्सल साइज होता है और 87% बेटर लो लाइट परफॉर्मेंस है बाकी सभी मॉडल्स के मुकाबले। आपको सेंसर शिफ्ट इमेज स्टेबलाइजेशन देखने मिलती है, जो कि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन को अलग लेवल पे लेके चली जाएगी। दोनों ही प्रो मॉडल्स पे आपको देखने मिलता है एप्पल का प्रो रॉ फॉर्मेट, जहां पे आप रॉ फॉर्मेट टाइप के फोटोज ले सकते हैं, जैसे आप डीएसएलआर से लेते हैं तो यहाँ पे फोटोज में इतनी ज्यादा डिटेल कैप्चर होती है कि आप जब एडिट करने बैठेंगे अपने फोटोज को उस टाइम पे आप इससे बहुत ज्यादा जो है खेल सकते हैं, अलग अलग टाइप के इसमें एडिट कर सकते हैं, जो कि कंप्लीट प्रोफेशनल लुक देगा आपके फोटोज को, चाहे वो लो लाइट में हो या फिर ब्राइट लाइट में हो। एप्पल प्रो रॉ फोटो के लिए एप्पल थर्ड पार्टी एपीआई भी डेवलप कर रहा है, यानी कि जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है जैसे स्नैपसीड है या एडोबी का कोई एप्लीकेशन आप इस्तेमाल करते हो, फोटोशॉप इस्तेमाल करते हो, तो उसमें भी आप इसका इस्तेमाल कर पाएंगे, फायदा उठा पाएंगे पूरी तरीके से। इसी के साथ दोस्तों iPhone 12 Pro के अंदर आपको प्रो वीडियो भी देखने मिलता है, जहां पे एचडीआर वीडियो आप इससे निकाल सकते हो। 10 बिट का जो वीडियो दोस्तों एक फोन में लेके आना ये बहुत बड़ी बात है। हाई एंड के डीएसएलआर कैमरास, मिररलेस कैमरा में हमको ये फीचर देखने मिलता है, ये कोई आम फीचर नहीं है, बहुत ही जबरदस्त चीज है। 10 बिट का जो वीडियो होगा इसमें आपको 60 टाइम्स ज्यादा कलर ऑप्शंस देखने मिलेंगे और इनको आप एडिट भी कर पाएंगे अपने पावरफुल iPhone 12 Pro और 12 Pro Max में ही। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे पहली बार किसी भी स्मार्टफोन के ऊपर डॉल्बी विजन HDR का भी ऑप्शन देखने मिलता है, जहां पे आप इसके पावरफुल प्रोसेसर के साथ पूरे वीडियो को कलर ग्रेड कर सकते हो, एडिट कर सकते हो डायरेक्टली अपने आईफोन पे। कोई आपको बड़े रिस्क की यहाँ पे जरूरत नहीं है। और ये डॉल्बी विजन HDR जो है दोस्तों ये 4K 60 FPS पे सभी लेंसेज के ऊपर काम करेगा आपके नए आईफोन्स के ऊपर। अब यहाँ पे बात करते हैं लाइडार स्कैनर की, तो लाइडार स्कैनर क्या करेगा, बेसिकली ऑगमेंटेड रियलिटी जो है उसको इंप्रूव करेगा और वहां पे कोई भी लैग नहीं होगा, इंस्टेंटली आपकी ऑगमेंटेड रियलिटी जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। इसी के साथ आप इससे बहुत ज्यादा प्रोडक्टिविटी वाले काम कर सकते हो अगर आप ऑगमेंटेड रियलिटी का इस्तेमाल करना चाहते हो। और ना सिर्फ ये, आपकी जो फोटोग्राफी है उसको कई गुना ज्यादा बेहतर बनाएगा ऑगमेंटेड रियलिटी लाइडार स्कैनर की मदद से, जहां पे लो लाइट के अंदर ऑटो फोकस के अंदर सभी फोन्स को, सभी कैमरास को प्रॉब्लम आता है, यहाँ पे लो लाइट के अंदर क्योंकि लाइडार देख सकता है आपको इंस्टेंट फोकसिंग देखने मिलेगी, चाहे कितनी भी लो लाइट हो। यहाँ पे ऑटो फोकस का जो परफॉर्मेंस है लाइडर की मदद से ये सिक्स टाइम्स फास्टर है पहले के आईफोन्स के मुकाबले। अब बात कर लेते हैं दोस्तों स्टोरेज वेरिएंट्स की। तो यहाँ पे स्टोरेज वेरिएंट जो है वो बेस स्टोरेज में आपको देखने मिलता है वन ट्वेंटी एट जीबी, फिर आता है टू फिफ्टी सिक्स जीबी, फिर आता है फाइव वन टू जीबी। यहाँ पे एप्पल ने अच्छा काम किया है कि बेस स्टोरेज को सिक्सटी फोर जीबी से बढ़ा के वन ट्वेंटी एट जीबी किया है, ताकि कुछ तो यूजेबिलिटी आ जाए आपके फोन में। लेकिन प्राइसिंग के मामले में अगर बात करें दोस्तों तो काफी डिसअपॉइंटिंग प्राइसिंग है इंडिया के लिए। जो हमने गेस किया था पिछले साल का प्राइसिंग यूएस वगैरह में तो वही रखा है, लेकिन इंडिया में उसको काफी गुना बढ़ा दिया है। पता नहीं एप्पल ने ऐसा क्यों किया। तो यहाँ पे प्राइसिंग आपको बता देता हूँ। आईफोन 12 प्रो का जो प्राइसिंग है वन ट्वेंटी एट जीबी के लिए वो है एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये, टू फिफ्टी सिक्स जीबी के लिए one lakh twenty nine thousand nine hundred rupees और फाइव वन टू जीबी के लिए one lakh forty nine thousand nine hundred rupees. हो गए ना दोस्तों शौक। तो आईफोन 12 Pro Max का भी प्राइसिंग देख लीजिए और आपके दिल को जो है धचका लगेगा इससे। iPhone 12 Pro Max one twenty eight GB के लिए आपको इंडिया में मिलेगा one lakh twenty nine thousand nine hundred rupees, two fifty six GB के लिए मिलेगा one lakh thirty nine thousand nine hundred rupees और फाइव वन टू जीबी के लिए मिलेगा one lakh fifty nine thousand nine hundred rupees. iPhone 12 pro जो है ये आईफोन 12 6.1 इंचेस के साथ ही अवेलेबल हो जाएगा वर्ल्ड ओवर। 16 अक्टूबर 2020 को इसकी प्री बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी और आईफोन 12 Pro Max और iPhone 12 mini जो सबसे छोटा आईफोन है इसकी प्री बुकिंग स्टार्ट हुई सिक्स्थ ऑफ नवंबर से। इंडिया की प्री बुकिंग डेट किसी भी आईफोन के लिए अभी अवेलेबल नहीं है फिलहाल। इसी के साथ दोस्तों इन सभी आईफोन्स के लिए एक और चीज लेके आया है एप्पल जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी, जो कि है MagSafe और magsafe duo चार्जर सपोर्ट। यहाँ पे दो टाइप के चार्जर एप्पल ने बनाया है। MagSafe के अंदर आप अपना आईफोन चार्ज कर सकते हो और magsafe duo के अंदर आप अपना आईफोन और एप्पल वॉच एक साथ चार्ज कर सकते हो। MagSafe को एनेबल करने के लिए आपके आईफोन्स जो है 12 सीरीज के उसके बैक में आपको देखने मिलेगा मल्टी कॉइल मैग्नेट सिस्टम, जिसके अंदर एनएफसी का भी सपोर्ट है। ये मल्टी कॉइल मैग्नेट सिस्टम ना सिर्फ आपके MagSafe चार्जर पे काम करेगा, यानी कि आपके चार्जर की पोजिशनिंग आपको नहीं करनी पड़ेगी। जैसे आपकी एप्पल वॉच आप चार्ज करते हो चार्जर पे फट से चिपक जाती है, उस तरीके से आईफोन भी चिपकेंगे। लेकिन इसके साथ MagSafe के बहुत सारे केसेस और बहुत सारे एक्सेसरीज आएंगे जिनका आप बेहतरीन इस्तेमाल कर पाएंगे। और ये जो पीछे मैग्नेट्स दिए हैं ये पूरा एक स्मार्ट सिस्टम है जहां पे आपके मैग्नेट्स को पता चलेगा कि एग्जैक्टली कौन सी एक्सेसरी आपने अपने आईफोन के साथ लगाई हुई है। यहाँ पे सिर्फ एप्पल का ही आपको चार्जर लेने की जरूरत नहीं, बेल्किन भी अपने चार्जर्स निकाल रहा है कार के लिए और अलग अलग टाइप के चार्जर्स निकाल रहा है। इस तरीके से और भी थर्ड पार्टी कंपनीज फ्यूचर में MagSafe के चार्जर्स लेके आने वाली है। तो ये था दोस्तों कंप्लीट एप्पल इवेंट कुछ टाइम में, जहां पे मैंने आपको हिंदी लैंग्वेज के अंदर, सिंपल लैंग्वेज के अंदर समझाने की कोशिश किया हूं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको पसंद आएगा ये मेरा जो वीडियो है। अगर पसंद आएगा तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करके मुझे जरूर बताइए। और दोस्तों आपको ये सारे फ़ोन, सारे प्राइसिंग कैसे लगे, इनमें से कौन से फ़ोन, कौन से कलर वेरिएंट और कौन से प्राइस पॉइंट पे आप एक फ़ोन लेना चाहेंगे, iPhone 12 लेना चाहेंगे या पुराने आईफोन लेना चाहेंगे, मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइए। Thank you so much for watching this video. Good bye.